हेलो फ्राइब वेलकम बैक टू टेक्निकल अधिकरी चैनल फ्राइब आज की वीडियो में आपको बताऊंगा कि कैसे आप अपने फॉन के जो नेट स्पीड है उसे इंक्रीज कर सकते हैं अगर आपका जियो का सीम है एटल वोड़ा फॉन कोई सभी सीम है तो फ्राइब कभी और जिससे आपका जो इंटरनेट के स्पीड होगी फॉन की वो बहुत ही अच्छी हो जाएगी तो फ्राइब ज्यादा टाइम विस्ट ना करते हैं सीधे लेके चलता हूँ मैं आपको अपने अंड्रोड फॉन के स्क्रीन पे फ्राइब यहाँ पर आपको जाना है पॉन रहें तो तो फ्रैंट मैं लेते हैं तो हमारे फान में जो एपे ओॉट सेटिंग बाइड फाल्ड पहले से शट होती और वा हमारे एरिया के हिसाब से नहीं होती जैसे कि आप कहीं पे रहते हो तो उस area के हिसाब से वह set नहीं होती तो वह already by default set की जाती है तो friends आपने यहाँ पे simple से 2 से 3 setting जो है change कर देनी है जैसे friends यहाँ पे आपने देखा होगा APN जो है protocol यह IPV4 है तो अगर आप इसमें देखोगे इसमें आपको दो option और मिलते हैं एक IPV6 और IPV4 तो friends यहाँ पे आपने दोनों try करने है पहले IPV6 करके जैसे मैंने IPV6 कर ले इसके बाद जो यह IPN roaming protocol इसको भी IPV6 करके और last में जो यह barrier का है इसको आपने अल्टी कर देना है यहाँ से clicker के अल्टी friends बस इतना ही है पर यहाँ पे आपने पहले यह जैसे save कर लिया यह मैंने यहाँ पे save कर लिया save हो चुक है friends इसके बाद आपने अपने net speed देखना है कि यह क्या ठीक है कि नहीं अगर आपको लगता है हाँ भी कुछ जो increase हुआ है आपके net जो speed बड़ी है तो अच्छी बात है और अगर यह नहीं हुआ है अगर आपको लगता है अभी भी कोई दिक्के दे दोबारा आपने से क्लिक करना है क्लिक करने के बाद फ्रेंस दोबारा आपने इसी में जायना है IPV प्रोटोकॉल में अब आपने देखना है कि IPV4 और IPV6 पे आपने क्लिक करना है क्योंकि friends कहीं कहीं क्या होता है कि आपके area में हो सकता है IPV6 जो IPV4 यह network है वो ज़्यादा अच्छा हो यह 6 हो या फिर इन दोनों में ऐसे कोई मी नहीं हो IPV4 और IPV6 दोनों तो आपने इन दोनों को टिक कर लेना है और APN roaming में इन दोनों को टिक करके यह barrier जो है इसको LT कर देना चाहिए आप कोई सा भी जो है SIM use क्यों ना कर रहे हो आप चाहिए 8L का कर रहे हो जीओ का या Vodafone का कर रहे हो आप सिंपल सा इसे सेव कर लेना है सेव करने के बाद friends आपने फिर चेक करना कि आपको जो net speed है वो अच्छा हुआ है कि नहीं और friends यहाँ पर मैं 101% आपको करेंटी देता हूँ आपके जो phone की net speed की जो problem है वो इससे solve हो जाएगी तो friends उमीद करता हूँ छोटी सी वीडियो थे है तीन से चार मिनट की आपको पसंद आई होगी वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को like कर दीजिए और चैनल पर पहली बार रहे हो तो चैनल को subscribe करके bell icon चरूर प्रस के लिए ताकि आपको हमारी new वीडियो को जो notification है वो सबसे पहले मिल सके